Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video.
Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे itc लिमिटेड की। दोस्तों, इसके बारे में सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं कि आखिर ये शेयर मूव क्यों नहीं करता है, कि इतना अच्छा मार्केट कैप है, इतने बड़े-बड़े ब्रांड है इसके, इतना ज़्यादा डिमांड है, हर साल इसका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, फिर भी ये शेयर चलता क्यों नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें जो सबसे पहले अपडेट आया उसको बात करेंगे, फिर आगे बताएंगे कि किस तरह के टेक्निकल्स क्या टारगेट हो सकते हैं और इस शेयर में मूवमेंट उतना क्यों नहीं है, आखिर इसका कारण क्या हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, पहले जो अपडेट निकल के सामने आया उस पर बात करते हैं। इसमें बोर्ड मीटिंग इंटीमेशन बताया, ट्वेंटी जनवरी आज का दिन का अपडेट है ये। इसमें देख सकते हैं कंपनी ने बताया है कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग है वो थर्ड फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी को होगा, ट्वेंटी टू को। उसमें ये अप्रूव करेंगे unaudited standalone unconsolidated financial result of the company along with the segment wise revenue, जिसमें result, asset and liabilities for the quarter and nine month ended thirty first December twenty twenty one. तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि वहाँ पे एक और न्यूज़ जो आई है, इसमें declaration of interim dividend for the financial year ending thirty first March twenty twenty two. तो इसमें दो खबर हो गई दोस्तों, यहाँ पे डिविडेंड भी देने वाली कंपनी, और ये तो सबको पता है कि इसमें डिविडेंड यील्ड काफ़ी अच्छा है और इसलिए इसमें काफ़ी लंबे समय से बड़े-बड़े निवेशक निवेशित हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके मैं फिर से वापस चलता हूँ वहाँ पे कि यहाँ पर आखिर ये इसकी डिलीवरी देखिए कितना अच्छा खासा लगातार इसमें कारोबार होता है, लेकिन मूवमेंट ज़्यादा नहीं आता, लेकिन इसमें अभी अच्छी खासी डिलीवरी हो रही है। और दोस्तों जिस तरह के इसके बिजनेस चेंजेज आ रहे हैं, वहाँ पर देखिए टेक्निकल्स में अपने हंड्रेड डेमा फिफ्टी डेमा सबके नीचे जा चुका है और यहाँ पे अभी भी हंड्रेड डेमा टू हंड्रेड डेमा भी ब्रीच हुआ है। तो लेकिन इसका सपोर्ट आस पास में ही है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ से बहुत बार बाउंस बैक किया है। और दोस्तों इसमें डाउन साइड काफ़ी लिमिटेड है। इसमें देखेंगे तो टेक्निकल में भी सिर्फ और सिर्फ सेक्टर इंडेक्स में पॉजिटिव दिखाएगा, बाकी इसका परफॉर्मेंस में भी कुछ खास नहीं है। फाइव ईयर का रिटर्न माइनस फोर्टी परसेंट है, आप टू ईयर पे देखें तो माइनस टेन, वन ईयर का रिटर्न जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, और उसके बाद से आप देखें सिक्स मंथ में फाइव परसेंट का रिटर्न है, थ्री मंथ में माइनस अलेवन है, वन डे में minus zero point seven three, one week में minus two point three two, one month में two point nine nine percent का रिटर्न है। तो मतलब इससे जो भी निवेशक है वो इसके रिटर्न से काफ़ी हतोत्साहित रहते हैं, लेकिन उनको डिविडेंड यील्ड अच्छा मिलता है, बाकी इसमें रिस्क काफ़ी कम है। और यहाँ से दोस्तों इसके बारे में जो फंडामेंटल्स देखेंगे तो फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है।
यहाँ पे देखेंगे कि इसका जो बुक वैल्यू शेयर 49.42 का है, डिविडेंड यील्ड 4.91 का है। दोस्तों काफ़ी बढ़िया बढ़िया शेयर का भी डिविडेंड यील्ड इतना बढ़िया नहीं है जितना अच्छा इसका डिविडेंड यील्ड है। यहाँ पर अगर आप इसके रिजल्ट देखें तो नेट सेल्स जो है 14,844.38 करोड़ पे है। एबिटदा जो है 5017.60 है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स 5054 है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखिए 3763 पे जा चुका है और नेट प्रॉफिट 3763 पे है। और कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नजर आया है और इम्प्रूव होता जा रहा है साल दर साल पे, वहाँ पे 3713 है। और जिस तरह के अभी इसके सेल्स के नंबर्स हो सकते हैं वहाँ पे आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा। रिटर्न ऑन इक्विटी 21.97 है, return on capital employed 28.66, return on asset 17.73। और फाइनेंशियल्स में देखिए इसे cash from operation 12,527, cash from investment activities 5,683 crore, cash and cash equivalent आप देखेंगे तो 310 करोड़ का है। यहाँ पे नेट सेल्स अब तक के सबसे हाईएस्ट लेवल पे आ चुका है 58,613 करोड़। और उसका टोटल इनकम देखिए 16,654.98 करोड़। तो दोस्तों इतना तो काफ़ी कंपनियां मिलाकर भी उतना नहीं हो पाता जितना इसका सिर्फ और सिर्फ नेट सेल्स है, टोटल इनकम है उतना। नेट कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट देखिए 14,272.26 करोड़ पे है। उसका इसका बैलेंस शीट देखिए काफ़ी मजबूत है, पहले से भी ज़्यादा। वहाँ पे देख सकते हैं पिछले 2-3 सालों में लगातार इसके एस एच एस फंड में एक स्टेबिलिटी है, 16,898 पे है। आप यहाँ पे देखेंगे कि इसका करेंट लायबिलिटीज़ पिछले 2 साल से बढ़ता हुआ नजर आया 10,793 पे। और टोटल एसेट्स में देखिए 74,444.92 पे है। यहाँ पे आपको साफ-साफ नज़र आएगा कि एसेट एंड लायबिलिटी में लगातार आपको इंक्रीमेंट, पिछले बस एक साल आपको कोरोना के कारण डिप्रेसिएशन देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद से फिर से इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में दोस्तों प्रमोटर नहीं है, लेकिन डीआईआई की होल्डिंग देखिए आप 43% डीआई की होल्डिंग है, 9.99% एफ I F P I की होल्डिंग है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि उसके बाद जो पब्लिक का होल्डिंग है 100% है यहाँ पे, इसीलिए तो इसमें जो है आप देख सकते हैं कि 52% से ज़्यादा होल्डिंग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की है। आपको मैं यहाँ पे नाम दिखा दूँ अगर म्यूचुअल फंड का, तो इसमें S B I, S B I E T F, Parag Parikh flexi cap है, H D F C Bharat, और इसमें आपको बड़े-बड़े जो है I C I C I Prudential, U T I, बड़े-बड़े नाम आपको नज़र आएंगे जिन्होंने इसमें निवेशित, निवेश किया हुआ है। यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, डील्स। आपको यहाँ पे इनसाइडर डील्स देखिए, इनसाइडर डील में आपको थर्टीन दिसंबर को कुछ शेयर सोल्ड किए गए, लेकिन ब्लॉक डील देखिए अभी आठ दिसंबर को ही हुआ था पिछले आ, महीने में, वहाँ पर ब्लॉक डील इसमें हुआ है 220.65 के रुपीज़ से। और दोस्तों यहाँ पर आपको बिल्कुल यहाँ पे ये जो ब्लॉक डील है इसमें इंटरेस्ट बना हुआ है। इस शेयर्स में दोस्तों काफ़ी कारोबार चल रहा है और कुछ समय से काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम के साथ और डिलीवरी के साथ कारोबार चल रहा है। तो यहाँ पे अगर इसकी टारगेट में थोड़ा लॉन्ग टर्म का चार्ट ओपन करूँगा ताकि आपको वहाँ पे साफ साफ दिख सकता है कि यहाँ पे एक डाउन स्लोप का एक चैनल बन चुका है, लेकिन उसका यहाँ पे आप सपोर्ट देखेंगे तो 210 के आसपास बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 215 के पास एक पहला सपोर्ट है, तो 215 पे सपोर्ट है। तो यहाँ पे अगर आप बाई करते भी है तो यहाँ से पहला जो टारगेट है वो आपको 222 रुपीज़ के यहाँ पे ऊपर की तरफ आएंगे, जो आपको शॉर्ट टर्म में आता हुआ दिख भी जाएगा 222 रुपीज़ के। उसका दूसरा जो टारगेट है वो रहेगा 227 रुपीज़ के, और जो तीसरा टारगेट रहेगा वो रहेगा 235 रुपीज़ के। दोस्तों ये तीनों टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में ही अचीव होते हुए दिख जाएंगे। और अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस पे प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे मैं short term positional call share करता हूं, मार्केट मूवमेंट भी प्रेडिक्ट करता हूं। दोस्तों वहां पे जनरली मैं ऐसे शेयर्स को शेयर करता हूं जिसमें अभी मूवमेंट नहीं आया है, जिसमें मूवमेंट आ सकता है। ऐसे होता है कि जैसे जनरली न्यूज़ में शेयर्स तब आते हैं जब वो मूवमेंट में आ जाते हैं, उसके बाद से रिटेलर्स उसको बाई करके ट्रैप होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों वहाँ पे आप उसमें ट्रैप होने के चांसेस, कभी भी मैं बोलता हूँ हाई लेवल पे कभी किसी भी शेयर्स को बाई करना नहीं है। आप दूसरे शेयर्स को अपॉर्चुनिटी की तलाश कीजिए जिसमें ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है प्रॉफिट बनाने का। तो उसके लिए आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।